आज के इस खबर में मैं आपको बताने वाला हूँ, PRSU को लेकर यहाँ पर न्यूज आया है और CSVTU में यानी कि छत्तीसगढ़ स्वामी विवेकानंद तकनीकी यूनिवर्सिटी में यहाँ पर सेमेस्टर एग्जाम को लेकर अपडेट आया है। शहीद महेंद्र कर्मा यानी कि BASTAR UNIVERSITY में एडमिशन को लेकर यहाँ पर न्यूज आया है और DURG UNIVERSITY के कॉलेजों में आवेदन, मेरिट लिस्ट और प्रवेश को लेकर यहाँ पर आज न्यूज है। और BASTAR UNIVERSITY के प्रैक्टिकल में जो विद्यार्थी फेल हो गए हैं उनके तरफ से यहाँ पे खबर आई है। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक। मैं हूँ आपका दोस्त राम वर्मा, स्वागत है आपका CG education news YouTube channel पर। अगर इस, इस चैनल पर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबाना ना भूलिए, क्योंकि यहाँ पर आपको छत्तीसगढ़ के शिक्षा से जुड़ी हुई इसी प्रकार की लगातार खबरें मिलती रहेगी। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जगदलपुर कांकेर से खबर है कि प्रैक्टिकल एग्जाम में जो विद्यार्थी फेल हुए हैं उनकी क्या प्रतिक्रिया है यहाँ पर देखते हैं। तो शहीद महेंद्र कर्मा विश्वविद्यालय के अधीन शासकीय पीजी कॉलेज कांकेर के बीएससी अंतिम वर्ष के विद्यार्थियों को रसायन शास्त्र विषय की प्रैक्टिकल परीक्षा में फेल कर दिए जाने की को लेकर विद्यार्थियों में काफ़ी रोष है। हाल ही में इस विषय को लेकर एनएसयूआई कार्यकर्ताओं के साथ विद्यार्थियों ने कुलपति से मुलाकात कर ज्ञापन भी सौंपा, जिसमें विद्यार्थियों का एक वर्ष खराब नहीं करने की मांग की गई है। मिली जानकारी के अनुसार पीजी कॉलेज में बीएससी अंतिम वर्ष के स्वाध्यायी व नियमित विद्यार्थियों को 25 अगस्त को घोषित परीक्षा परिणाम से झटका लगा है। विद्यार्थियों का कहना है कि रसायन शास्त्र विषय की प्रायोगिक परीक्षा को आधे अधूरे ढंग से कराकर बड़ी संख्या में छात्राओं को फेल घोषित कर दिया गया है। विद्यार्थियों से शिकायत प्राप्त होने के बाद शहीद महेंद्र कर्मा विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर शैलेंद्र सिंह ने उन्हें आश्वासन दिया है कि एक सप्ताह के भीतर उनकी समस्या का समाधान कर दिया जाएगा। विश्वविद्यालय प्रबंधन द्वारा विद्यार्थियों के प्रायोगिक परीक्षा के लिए एक और अवसर प्रदान किए जाने और परीक्षा परिणाम में सुधार किए जाने का आश्वासन दिया गया है। बालोद से खबर है तो जिले में संचालित शासकीय एवं निजी महाविद्यालयों में प्रथम वर्ष में प्रवेश प्रक्रिया जारी है। महाविद्यालयों में प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन की तिथि 15 सितंबर तक बढ़ा दिए गए हैं। इससे जिन छात्राओं ने प्रथम वर्ष में प्रवेश के लिए आवेदन नहीं भरा है वे 15 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन भर सकते हैं। वहीं दूसरी ओर महाविद्यालय में प्रतिशत के आधार पर सूची जारी किए जाने का काम शुरू हो गया है। शासकीय घनश्याम सिंह गुप्त महाविद्यालय में तीसरी सूची जारी जाएगी सोमवार को। बीएस संकाय प्रथम वर्ष 400 सीट आवेदन उसमें बारह सौ चौवन, दूसरी सूची तक 231 छात्र छात्राओं ने प्रवेश ले लिया है। इसी तरह बीकॉम प्रथम वर्ष में 200 सीट है, आवेदन 422 और दूसरी सूची तक 114 विद्यार्थियों ने प्रवेश लिया है। बीएससी बायोलॉजी में 220 सीट, आवेदन आठ सौ पैंसठ, दूसरी सूची तक 120 छात्राओं ने प्रवेश लिया है। बीएससी गणित संकाय में 150 सीट है, दूसरी सूची तक उनसत्तर विद्यार्थियों ने प्रवेश लिया है। व बीएससी कंप्यूटर साइंस में 150 सीट पर 240 आवेदन तथा नवासी छात्राओं ने प्रवेश लिया। एमकॉम प्रथम सीट, प्रथम के लिए सीट यहाँ पर चालीस है, आवेदन एक सौ बासठ तथा सत्रह छात्राओं ने प्रवेश लिया है। उल्लेखनीय है कि जिला मुख्यालय में कन्या महाविद्यालय सत्र 2020-21 से प्रारंभ हो गया, परंतु वह यहाँ प्रवेश लेने वाले छात्राओं की संख्या दूसरे सत्र में भी कम है। जानकारी के अनुसार कन्या महाविद्यालय में बीए प्रथम वर्ष के लिए 90 सीट में से 90 आवेदन आए, अब तक मात्र 9 छात्राओं ने प्रवेश लिया है। बीकॉम में 90 सीट में 22 आवेदन आए, जिसमें दो एडमिशन हुए हैं। बीएससी बायोलॉजी में 90 सीट के लिए 116 आवेदन है, जिसमें सिर्फ 22 छात्राओं ने प्रवेश लिया है। बीएससी गणित के 90 सीट जिसमें आवेदन 29 है, अब तक एक छात्रा ने गणित विषय में प्रवेश लिया है। उसके बाद यहाँ पर जगदलपुर से खबर है, कोविड नाइन्टीन संक्रमण पोस्ट कोविड प्रभाव के कारण एवं छात्र हित को ध्यान में रखते हुए शासन की पहल पर शहीद महेंद्र कर्मा विश्वविद्यालय ने सीट रिक्त रहने की स्थिति में प्रवेश हेतु प्राचार्य स्तर से 17 सितंबर एवं कुलपति की अनुमति से 30 सितंबर तक प्रवेश दिए जाने की तिथि बढ़ाई गई है। इस हेतु शासन की ओर से अनुमति प्रदान की गई है। के बाद रायपुर से खबर है तो पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय ने 2016 में अपनी चमक बिखेरते हुए एनआईआरएफ में जो रैंक हासिल किया उसे दोबारा दोहराना तो दूर की बात, पाँच वर्षों से वहाँ यूनिवर्सिटी कैटेगरी में टॉप हंड्रेड में भी नहीं पहुँच सका है। इस बार तो एक सौ इक्यावन से 200 रैंक मिला है। वहीं पहली रैंकिंग में बाईस रैंक हासिल करने वाले रविशंकर विश्वविद्यालय के फार्मेसी डिपार्टमेंट का रैंक लगातार गिर रहा है। डिपार्टमेंट को ताज़ा एनआईआरएफ में इकहत्तर रैंक मिला है। पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय का ओवरऑल कैटेगरी बहुत बुरा हाल है। रविशंकर विश्वविद्यालय सिर्फ दो बार 2017 और 2020 में ओवरऑल कैटेगरी में जगह बना पाया, दोनों बार 101 से 150 रैंक मिला। वहीं इस बार ओवरऑल कैटेगरी में रविशंकर विश्वविद्यालय का स्थान नहीं बन पाया। उधर एनआईटी 2017 से लगातार ओवरऑल कैटेगरी में अपनी जगह बना रही है। इसके बाद यहाँ पर भिलाई नगर से खबर है तो एमबीए चौथे सेमेस्टर की परीक्षा तकनीकी विश्वविद्यालय भिलाई द्वारा स्थगित कर दी गई है। 10 सितंबर को होने वाली यह परीक्षा अब 12 सितंबर को सुबह 10 से दोपहर 1 बजे तक आयोजित की जाएगी। तीन घंटे की यह परीक्षा पूरी तरह ऑनलाइन मोड में होगी। वहीं छात्राओं को परीक्षा शुरू होने के आधे घंटे पहले ऑनलाइन कनेक्ट होना होगा।
तकनीकी विश्वविद्यालय भिलाई ने इस संबंध में एक नोटिफिकेशन भी जारी किया है। बीई, बीटेक तथा बी फार्मेसी की परीक्षाएं भी 11 सितंबर से शुरू हो रही हैं। तकनीकी विश्वविद्यालय के रजिस्ट्रार के के वर्मा ने बताया कि एमबीए चौथे सेमेस्टर का टाइम टेबल अपलोड कर दिया गया है। छात्र छात्राएं तकनीकी विश्वविद्यालय की साइट पर जाकर विजिट कर सकते हैं। साथ ही छात्र छात्राओं के लिए एग्जाम से संबंधित जानकारी भी दी गई है। तो ये था दोस्तों छत्तीसगढ़ के एजुकेशन से जुड़ी हुई खबरें। ये खबर आपको कैसी लगी, अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए तथा कमेंट कीजिए और अपने सभी दोस्तों को शेयर कीजिए। और इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबाइए। धन्यवाद, मिलते हैं अगले दिन अगले वीडियो में।